मेरे प्यारे देश्वासियों, जब हमें अपनी चीजों पर गर्व होता है, तो दुनिया में भी उनके प्रती जिग्या सब बढ़ती हैं। जैसे हमारे आध्यात्मने, योगने, आयुरुवेद ने पूरी दुनिया को आकरशित किया है। हमारे कई खेल भी दुनिया को आकरशित कर रहे हैं। आजकल हमारा मलखम भी अनेकों देशों में प्रचलीत हो रहा है। अमेरिका में चिनमय पाटनकर और पग्या पाटनकर ने जब अपने घर से ही मलखम सिखाना शुरू किया था तो उन्हें भी अंदाज नहीं था कि इसे इतनी सफलता मिलेगी। अमेरिका में आज कई स्थानों पर मलखम ट्रेनिंग सेंटर्स चल रहे हैं। बड़ी संख्या में अमेरिका के युवा इससे जूट रहे हैं। मलखम सीख रहे हैं। आज जर्मनी हो, पॉलेंड हो, मलोशिया हो, ऐसे करीब 20 अन्य देशों में भी मलखम खुब पॉपिलर हो रहा है। अब तो इसकी वर्ल्ड चेंपियंशिप भी शुरू की गई हैं। जिसमें कई देशों के प्रतिभागी हिस्सा लेते हैं। भारत में तो प्राचीन काल्ट से कई ऐसे खेल रहे हैं जो हमारे भीतर एक असाधरन विकास करते हैं। हमारे माइंड बोडी बैलेंस को एक नए आयाम पर ले जाते हैं। लेकिन संभव तह नई पीडी के हमारे युवा साथी मलखम से उतना परिचित न हो। आप इसे इंटरनेट पर जरूर सर्च करिए और देखिए। साथियों हमारे देश में कितनी ही मार्शल आर्ट्स हैं। मैं चाहूंगा कि हमारी वा साथी इनके बारे में भी जाने, इने सिखे और समय के हिसाब से इनोवेट भी करें। जब जीवन में बड़ी चुनवतिया नहीं होती हैं, तो व्यक्तित्व का सर्वशेष्ट भी बाहर निकल कर नहीं आता है। इसलिए अपने आपको हमेशा चैलेंज करते रहिए। कि झांपको हमें बाहरे में खर ज literary नहीं होती हैं, तो झांपको हमेने खिलेंदämäरे में भी जिय Bow झीप भी चैना, झांपको हमेंयों ढगाड़ें बाहर रहिए।